वेल्कम बेक आज हम करने वाले डायक्टी ट्रावेल जल तो फिर स्टार्ट करते हैं भीना किसी देरी के वेल्कम बैक तुस्पिंदाग दिस इस अबसी और यह वीडियो है डायक्टी ट्रावेल जल लैप के बारे में तो वीडियो को देखते रहो आगे विदाओट लैप्तप देख रहा था मैक्बूक है तो अगर आप लोग ने पहले कि लैप्स नहीं देखे तो फो लैप जाकर देख ले आ तब यह सारे लैप्स क्या कर रहे हैं रहे है तो आपको यहाप करके यहां पर इल्यप्र नहीं कर रहे है आप सबको काम दे रहे एक के बाद एक कितने सारे लोगों को हमने एंप्लोइमेंट देदी यार तो यह मैक बूक है लेजर बूक है पता नहीं मैक बूक जैसे दिख रहे है तो अब इस यूजर इंटरफेस का मैनूल रिव्यू कर रहा है तो मैनूल रिव्यू करते हैं हम लोग यह करके देखते हैं क्या करना है होटी को इस आपको डेखना है आपको इस इमेज के उपर क्लिक किया इस तरह के चीज ओपर ध्यान नहीं देते हैं और फिर बोलते हैं को बॉग्स नहीं मिल रहा है contents the following query parameters तो ये जब आपने इसके उपर जब click किया तो यूरल भी change हुई थी अब यह चोटी मोटी चीज नहीं करते हैं लेकिन वो notice करनी चाहिए जब image के उपर click किया तो यहाँ पर अरे स्वारी image के उपर click किया तो यहाँ पर यहाँ पर यह सब भी change हो रहा था स्वाइल नेम तो यहाँ पर फाइल नेम बॉब को दिख जाती है कि फाइल नेम भी या टैक 37735.jpg है अब कहीं पर इस तरह के आगर आपको दिखता है ना कि फाइल नेम है या फिर कुछ है तो उसका मतलब होता है कि वो पाथ को डिफाइन कर रहा है अब आपको अभी मैं सम सब्सक्राइब जाता है और फाइल इसका मैंने वहांने लोग पाथ में निशा नाम था आ ख़ी पर डिखाओगा अब नोटपेड ओपन करके दिखाता हूं नोटपेड अपना साथ ही वार www.html इस तरगी के पाथ हा जाते हैं जैसे कि अगर 404 not found था उसके नीचे underline होगी उसके नीचे होगा यही होता है पाथ travel cell का starting point यही से आपको path travel cell मिल सकता है अगर होगा तो यहाँ पर यह code देखते हैं जब भी get thumbnail पर click करेंगे हम यानि कि thumbnail के उपर click करेंगे तो folder का नाम फाइल का नाम और वो सब कुछ होगा उसको URL के अंदर दिखा देगा तो यह basically coding कर रखे हैं इन लोगोंने नॉर्मली दिखा देगा without any further validation तो आगे कोई validation नहीं करेगा सब कुछ नॉर्मली आपको दिखा देगा तो इस file name को अब आप change कर सकते हो ठीक है मतलब क्या होगा इस जब आपने image के उपर click किया था ना तो यह website गई होगी server के पास तो server को बोला होगा कि यह वाला image है उसको देखना चाहता है ठीक है बॉब तो मुझे उस URL को देते तो website ने जो server है उसने यह वाला image आपको दिखा दिया आपको पता चल रहा है कि यह जो parameter है ना इन लोग ने highlight तो आपको यह पता चल रहा है कि यह जो parameter है ना वो variable है variable का मतलब change हो सकता है तो यहाँ पर आप कुछ औ पर क्या है यह basic file होती है तो itc password आपने मंगवाया अब यह क्यों किया यह क्यों किया वो भी मैं आपको समझाता हूं notepad फिस open कर लेते हैं अब मैं पहले क्या करता हूं इस पूरी URL को copy करता हूं कर पाऊंगा allowed है हाँ allowed तो है लेकिन यहां तक यह allowed है ठीक है चलो मैं normally आपक इसके बाद है मैं basically कुछ भी लिख रहा हूं thumbnail image इसको थोड़ा सा बढ़ा करते हैं और यहां पर है folder name is equal to xyz और कुछ क्या है और है file and file name is equal to xyz तो अब हमने यहां पर dot क्यों लगाए वो आपको कर रहा होगा कि यह dots क्यों लगाए तो normally dots इसलिए लगाते है ताकि हम url में पीछे जा सके अगर मैं आपको full screen बंद करके नए tab में ले जाता हूं और अगर मैं यहां पर zometo ncr पे click करूंगा अब यहां पर आप पहुंच गए zometo ncr पे अब मैं order food online पे click करूंगा अब देखते हैं अब यह url चेंज हुआ ठीक है अब इस url के अंदर आप लोगों ने यहां पर मैं दिखाता हूं आपको इतना url है अब अगर आप dot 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 करके enter press करोगे तो फिर वो url पीछे जाता है मतलब back गया वो पीछे गया पहले क्या था पहले इतना था अब आपने इस तरीके से किया तो वो पीछे चला गया देखो वो चला गया answer के उपर अब यहां पर भी अगर आप करोगे तो वो पीछे चला जाएगा इस तरीके से basically यह dots का का काम होता है तो आपने यहां पर कित यहां पर नीचे कोड को देखो तभी आपको समझ में आएगा अब प्रैक्टिकली आपको एक्स्परेंस होगा ना तो सब समझ में आ जाएगा मैं यह आप छोटी-छोटी चीज़े समझाने बैटूंगा तो भीया थाइम लग जाएगा अब जैसे एंटरप्रेस करा क्या लो सोना टार्गे ऐलीची इस लिएक नहीं हो रहा यह कोड बशेकल के कहना चाहता है वहलीटिशन वर्येशन औन процे कि ise फोल्डर में प्लस फाइल नेम मतलब यहां पर unauthorized access दे देते हैं अगर कोई ऐसी चीज़ होगी तो उसको आपको देखता है ना वो 4034 बीडन या फिर unauthorized access ऐसा कोई error देने ना चाहिए कि ढ़िस्टिए तुट पीस